तो अगर कोई भी चार्ज वो इलेक्ट्रिक फिल्ड के बाहर होगा तो वो उस पे फोर्स एक्ट नहीं कर पाएगा कौन लेट से ये एक चार्ज है और ये क्यू है क्यू का इतना बाउंडरी है वो क्यू का इलेक्ट्रिक फिल्ड है तो कोई दूसरा स्टेटिक चार्ज इस बाहर हैं तो इस पर इस Q के कारण कोई भी फोर्स एक्ट नहीं हो सकता लेकिन लेकिन लेक्ट से कोई चार्ज इस Q की इलेक्रिक फिल्ड के अंदर है उसे नाम दे देता है Q0 where Q0 is unit positive charge Q0 क्या है unit positive charge या तो उसे हम कह सकता है test charge क्या कह सकता है test charge so Q and Q0 and let's say they are separated by distance of small r so what will be the electrostatic force between Q and Q0 very simple F is equals to 1 upon 4 pi k epsilon 0 product of charge Q Q0 by distance ka square r square